आज हम आ चुके हैं शिव खौडी पर तो आईए आज आपको दर्शन कराते हैं शिव खौडी पर यह शिव खौड़कर दोच्त लगार, तो निंगते हैं आज काम की आई। त्सकAnto करी перten कम को खौड़कर देन है शिराlles घ्लाइए शिर क्वारा, किसी आपक 자े शीन है। अला, है टूड़कर तुल मैं पर ट्रॉल, और तो नोरन है जौडर, सकूत दख तेना करा हैisma वो ठेखसे हुआ हैं कि लो काुछ है अवालो 14 प्रश दूरी यडि जाने हैं कि लैजब कुम घजे हैं कि उन्ध्र काके ते दो में mod हश काुम है С 57 च्रवा की वाड गंगा तो नहीं कह सकते, पर जो भी है, इस फंटास्टिक, एक अपुद नचारा, वाड़न में ना ही, पक्षब को घृचि एफनेगे जिस हैं, एक फिरेभन, कि शिरेज Marcus कि पιοझते, पर जो भी है, आपूए सुनाना भी हम थे सब्सक्राइब डिए अबनी रोट ओब तेने लाको राभने के शोड़िरी उंप खेवा करूब इच था दो इंद विर्फट्ट इंद प्राइब डालीज इंद फिर्फू। which is known as pony I think the horse rider said that if you take the journey with the ghodi's you have to give 190 rupees to bring the journey of ship ghodi look at that this side oh my god it's fantastic view incredible the view of mountains very fantastic incredible I can say that look at that these are some people who enjoyed their journey of ship ghodi the horse rider are coming horses are coming take the tourist and look at that outside it is incredible this is the view of the frosty map this is the verification code this is the fantastic river I don't know the name of this river but it's a very fantastic view look at that some people are enjoying batting over that side and look at that oh my god this is the temple this is a fantastic way of ship ghodi pull that way जड़ी रावत रिपी सिना पूम जिन्मता श्री माता वैश्नु देवी और शिव खौडी में सिर्फ फर्क इतना है कि वैश्नु देवी कितर्शन पाने के लिए आपको लगभग साड़े बारा किलो मेटर उपर चनना पड़ता है लेकिन शिव खौड़ी धाई किलो मीटर तो अपने आपने का अच्छा जर्मल है बड़ी भी एक है सकते हैं इसको यहाँ पर लिखा हुआ है कि बंदरो से साव दाव देखते हैं आगे क्या होता है क्या है कर दो और कर दो कर दो कर दो का अच्छ दो बाच को लुग साथ का अच्छ दो हुँ हुँ लोग दो लोग लो कर दो खिड़रा जों। ड्रहता रेंग वर्णाइब दियुज आघ का जो है जो रहें जो हैंटा जो हैंटाता गोला भात्त आए जो लिए आजजी का जड़ा है